एक सुबह बाबा है, मुझे उठा कर बोले, याया, चलो आज में तो मैं साइकल चलाना सिखाता हूँ मैं जैसे ही भार गया, वहाँ पे एक नई, चम चमाती हुई साइकल मेरा इंतजार कर रहे थी, उसको देखके मेरा नादान सावान उचल कूट करने लगा, पर जैसी मेरी नजर पिछले वाले पईये के ट्रेनिंग मीट की गैर मौजूदगी पे गई, मेरा मन फिर बैढ़ ग बाबा बहुत दूर खड़े थे, उन्हें इतना दूर खड़ा देख मैं डरा, और मेरी डर की वज़े से साइकल फिर डगमकाई हुई, और पहली बार गिरी, मेरी तश्रीफ जो सीट पर जमी हुई थी, वो जमी पर आ गिरी थी, बाबा दोड़े दोड़े पीछे साया है, थोड़ा मुस्कुरा है, मुझे उठा कर घर ले गए, तो एक दिन मैंने सोचा कि आज तो इस डर की ऐसी की तैसी करूगा, तो मैंने अपनी साइकल को भगाना शुरू किया, इतना तेज, बाबा पीछे से चिला रहे थे, बेटा तुम बहुत तेज जा रहे हो, थोड़ा थोड़ा धीमे चला, थोड़ा धीमे चला, अरे, वह आगे देखो, खटा है, अरे, तुम किसी से टकरा जाओगे, उनकी सारी नसियत मानो मेरी रफ्तार में कई घूमसी हो गई थी, ये जो हवा चल भी नहीं रही थी, वो अचानक मुझे चूमना शुरू कर चूकी थी, औ अचानक मेरा पैर फिसला, पैडल से, साइकल फिसली, मैं घसीटे हुआ जमी पे गिरा, और पहली बार आखों से आसू और घुटने से लहुबा, पर असली जखम मेरे आहम को लगा था, बाबा दोड़े-दोड़े आए, आज बिना मुस्कुरा, मुझे उठा कर घल लेगा एक मोड से घुमा कर फिर घल लाया, बिना गिरे, इस सुबब बाबा को मैंने उठाया, हस्ते हस्ते पूरा किस्सा सुना और बस इतना कहा कि बाबा देखो मैं साइकल चलाना आखिर मैं सीख गया, बाबा मुस्कुरा है और जवाब मैं कहा कि बेटा तु से साइकल चलाना आज तो जिन्दगी में चलना भी सीख्या उन्हेंने मुझे बताया कि कैसे हैंडल हमारा ध्यान है पेडल हमारी मेहनत ये चलती हुई साइकल हमारी काम्याभी चल रही है इस रास्ते पर जिसे कहते हैं जिन्दगी उन्हेंने मुझे समझाया कि घमंड की रफ्तार में और इंसानी रिष्टों के खड़ों में मैं बार बार गिरूगा पर मुझे उठना है, साइकल को फिर से खड़ा करना है और चलाते जाना है तब तक जब तक मौत की खाई ना जाए झाल झाल